व्याकरण मंथन, कक्षा छः, पाठ चार, वचन। आज हम बच्चों वचन पढ़ने जा रहे हैं। वचन कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के, एक वचन, बहुवचन। एक वचन शब्द के जिस रूप से एक ही वस्तु का बोध हो उसे एक वचन कहते हैं। बहुवचन शब्द के जिस रूप से अनेकता का बोध हो उसे बहुवचन कहते हैं। उदाहरण के लिए बहुत सी गायें। वचन संख्या के आधार पर घोड़ा दौड़ रहा है, एक वचन, घोड़े दौड़ रहे हैं, बहुवचन। यहाँ एक से अनेक वस्तुओं का बोध होता है या प्राणियों का बोध होता है। अब यहाँ आ से ए बनाकर हम वचन सीखेंगे, जैसे बेटा, बेटे, पंखा, पंखे, कमरा, कमरे। इसी तरह से ही आ की मात्रा वाले जितने भी शब्द होते हैं वो एक ही मात्रा में बदल जाते हैं। अ का ए बनाकर बात, बातें, पुस्तक, पुस्तकें, गायें, गायें। इसी प्रकार नहर, नहरें, दुकान, दुकानें, यहाँ पर भी एक ही मात्रा के साथ अंग का प्रयोग किया जाता है। यहाँ पर या का या बना दिया जाता है। गुड़िया, गुड़ियाँ, बिटिया, बिटियाँ, लुटिया, लुटियाँ, चूहिया, चूहियाँ, बुढ़िया, बुढ़ियाँ, खटिया, खटियाँ। इसी प्रकार छोटी ई बड़ी ई का इया बनाकर बहुवचन बनाया जाता है। उदाहरण के लिए नीति, नीतियाँ, जाति, जातियाँ, त्रुटि, त्रुटियाँ। बाकी के शब्द भी इसी तरह या बनाकर प्रयोग किए गए हैं। या का या बनाकर प्रयोग किया जाना, इसमें मात्रा नहीं बदलती, केवल या के ऊपर चंद्रबिंदु लग जाता है। गुड़िया, गुड़ियाँ, लुटिया, लुटियाँ, बुढ़िया, बुढ़ियाँ, बिटिया, बिटियाँ, चूहिया, चूहियाँ। आ के बाद ए जोड़कर कथा, कथाएं, बालिका, बालिकाएं, माता, माताएं, सेना, सेनाएं, कक्षा, कक्षाएं, भाषा, भाषाएं। ठीक इसी प्रकार इन सभी दिए गए शब्दों में आ की मात्रा को ए में बदल देते हैं तो वह बहुवचन बन जाता है। धन्यवाद बच्चों, आशा है आपको यह जरूर ही पसंद आई होगी वीडियो।